दोस्तों, अगर आप दर्पण के सामने हैं तो नीचे देखें, नीचे और भी नीचे। हाँ, ये आपके पैरों की उंगलियां हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि भविष्य में हम अपने पैरों की उंगलियों को पूरी तरह खो देंगे। हमारे पूर्वज प्राचीन primates को पेड़ों पर अधिक कुशलता से चढ़ने के लिए पैर की उंगलियों की आवश्यकता होती थी। ये पेड़ की शाखाओं को पकड़ने के लिए अपने हाथों और पैरों दोनों का उपयोग करते थे। आज इसे आज अधिकांश बंदरों और वानरों में देखा जा सकता है। उनके पैरों की उंगलियां लंबी और अधिक लचीली होती हैं, जो उन्हें शाखाओं पर चढ़ने की अनुमति देती हैं। मनुष्य एक अलग मार्ग पर विकसित हुआ है। हमने सीधा चलना शुरू कर दिया था और पेड़ों से नीचे उतरना शुरू कर दिया था, जिससे समय के साथ हमारे पैर कठोर और पैरों की उंगलियां एक आवश्यकता बन गई थीं। आज हम अभी भी संतुलन के लिए अपने पैरों की उंगलियों का उपयोग करते हैं, लेकिन हमारा संतुलन अब बहुत अधिक केंद्रित है। हालांकि जैसे जैसे संतुलन पूरी तरह पैरों की उंगलियों से दूर चला जाता है, भविष्य में ऐसा भी हो सकता है कि हमारे पैरों की उंगलियां आपस में जुड़ जाएं।